हाय गाइस, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और आने वाले एग्जाम्स की तैयारी अपनी फुल लेवल पर चल रही होगी। कॉन्फिडेंस हमारा हाई होगा और पॉजिटिविटी छाई होगी। मेरी ब्लेसिंग्स हमेशा आपके साथ हैं, यही चाहूंगा आने वाले एग्जाम में झंडे गाड़ दो, आग लगा दो और इस अटेम्प्ट को अपना अंतिम अटेम्प्ट बना दो। मैं CA rahul garg स्वागत करता हूं इस वीडियो के अंदर आपका। 21 डेज की रिवीजन हमारी जो है चल रही है with the name 21 days challenge for all of our three subject advance account, cost and FMSM, जिसमें आज FM SM के डे नंबर 19 की बारी है। डे नंबर 18 की बात करूं, हमने स्ट्रेटेजिक चॉइसेस, स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट के अंदर चैप्टर नंबर 4 स्ट्रेटेजिक चॉइसेस का एक सेशन किया था। उसी चैप्टर की कुछ और बातें जो है आज के सेशन में पुत्र मैं आपके साथ करने वाला हूं और उसके बाद हमारा बचेगा अंतिम चैप्टर। इस सेशन पर अगर पहुंच चुके हैं, मैं ऐसा मानता हूं कि आपने पिछले वाले सारे सेशन देखे हैं। अगर बाई चांस किसी बच्चे ने नहीं देखे हैं, मैं फिर से एक बार बता दूं, these sessions are very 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 important, जिसका अंदाजा शायद आपको नहीं है। एग्जाम वाले डे पर आपने ये सभी क्वेश्चंस देखकर जाने जितने मैंने इन सेशंस में कराए हैं, चाहे आपका एडवांस अकाउंट का पेपर है, cost का है या FM SM का है। सर हम कैसे करेंगे सर, शीट तो आप ऑनलाइन दिखाते हो सर, सेशन में दिखाते हो सर, हमारे पास तो शीट है नहीं। ओ पुत्रा, Telegram चैनल ज्वाइन कर लो, उत्थे आपा सारियां शीटां, जितने भी नोट्स हैं ये सारे मैंने बड़े दिल से बनाए हैं, बहुत मेहनत से। ये सारे नोट्स हम अपने Telegram चैनल पर शेयर पुत्र करते रहते हैं, आप वहां से ले सकते हैं। ठीक है जी, तो इसी के साथ आज का सेशन करते हैं स्टार्ट। गणपति बप्पा मोरिया और मंगल मूर्ति मोरिया। आए जी पुत्र, तो आज का हमारा session FM SM the day number 19 <clears throat> for strategic choices और साथ में लिखे टू, मतलब स्ट्रेटेजिक चॉइसेस चैप्टर दा ये अपना सेकंड नंबर सेशन हैगा है। स्ट्रेटेजिक चॉइसेस के बारे में अंतिम लेक्चर के अंदर हमने स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी के बारे में सीखा, हमने सीखा टर्न अराउंड, डाइवेस्टमेंट और लिक्विडेशन स्ट्रेटेजी के बारे में, और साथ ही साथ हमने एक केस स्टडी की थी जहां पर कॉन्ग्लोमरेट डाइवर्सिफिकेशन और वर्टिकल इंटीग्रेशन से संबंधित बातें भी हमने करी थी। साथ में कुछ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन किए थे। इसी चैप्टर की कुछ और बातें आज करने के लिए हम यहां पर एकत्रित हुए हैं पुत्र। तो पहला प्रश्न हमारे सामने आता हुआ कहता जी, in the context of Ansoff's product market growth matrix. तो एंसॉफ साहब हैं जिन्होंने अपना मैट्रिक्स दिया था product growth, product market growth matrix. कहता जी इनके कंटेक्स्ट में आइडेंटिफाई करिए with reason the type of growth strategy being followed in the following cases. तो चार केस बताए हैं हमें, चार, अ, हमें ऑप्शन, चार केस दिए हैं। हर केस के अंदर हमें बताना है कि एंसॉफ साहब के प्रोडक्ट मार्केट ग्रोथ मैट्रिक्स का कौन सा पर्टिकुलर पॉइंट यहां पर अट्रैक्ट होता है अलोंग विद द रीजन। ठीक है, पहले एंसॉफ साहब का थोड़ा बता दें। Ansoff's product growth growth matrix proposed by Mister Igor Ansoff is a useful tool which helps the business to decide their product and market growth strategy. मतलब प्रोडक्ट और मार्केट अगर मैं दोनों को इंटरसेक्ट कर दूं, दोनों को एक साथ कॉम्बिनेशन में देखना चाहूं तो मिलकर क्या स्ट्रेटेजी बनती है, ये अपने एंसॉफ साहब के मैट्रिक्स ने बताया। Which helps to analyse different strategic directions.
ठीक है जी, तो पहला प्रश्न हम पढ़ते हैं। पहला case, a leading producer of toothpaste, मान लेते हैं पेप्सोडेंट एग्जांपल के लिए, advises its customers to brush the teeth twice a day to keep the breath fresh. कहता भाई अगर इसकी एड कौन करता है वैसे? क्लोज अप, क्लोज अप, बच्चे क्लोज अप तुम्हें नहीं पता होगा, हमारे जमाने में बहुत फेमस था, ठंडी ताजगी, हाँ, ऐसे ऐसे ऐड आती थी जी। एक होता था कोलगेट, एक होता था ये, फिर पेप्सोडेंट आया, वो कहता कौन हो तुम लोग भाई, मैं नया हूं, देखो मैं कंपटीशन में जीतूंगा, और वाकई जीत गया। और एक बेचारा लगा रहता है सेंसोडाइन, क्या आपके दांतों में झंझनाहट है, तो ये वो बोले हो गए। तो हम कह रहे हैं जी चलो यहां पर अपन एग्जांपल ले लेते हैं पेप्सोडेंट का। कहते जी they are advising their customers to brush the teeth twice a day to keep the breath fresh. कहता भाई अगर तुम्हें हाँ, ये फ्रेश रखना है ना तो क्या करना, दो बार ब्रश करना। अब भाई दो बार ब्रश करने से होगा क्या, पेप्सोडेंट ज्यादा घिसेगा, ब्रश पर लगाओगे जब टूथपेस्ट को तो टूथपेस्ट ज्यादा घिसेगा, ज्यादा घिसेगा तो जल्दी खत्म होगा, जल्दी खत्म होगा तो मतलब आपको मार्केट से नया उतनी जल्दी लेना पड़ेगा। और कहता है इन्होंने एडवर्टाइजमेंट बनवा ली, एक सफेद कोट डाल के डॉक्टर बैठे हैं, वो कह रहे हैं कि हाँ जी हम इस इस ऑर्गेनाइजेशन से वगैरह से हैं और ये डेंटल एसोसिएशन का भी मानना है कि दो बार ब्रश करना चाहिए। अब उन्होंने जैसे ऐसा एडवर्टाइजमेंट दिखाया तो कितने सारे लोग कहेंगे अच्छा यार दो बार करना चाहिए, चलो हम दो बार करते हैं। ठीक है, वैसे तो दो बार करना भी चाहिए, दो बार करना भी चाहिए, लेकिन फिर भी कई सारे लोग नहीं करते। हाँ ऐसा कोई इंसान हो जो एक भी बार नहीं करता, भाई ऐसा ऐसा हमने नहीं बनना, इतने एग्रेसिव भी नहीं हो जाना। तो एक बार तो सभी करते हैं, लेकिन हाँ दो बार। तो कहता बताओ एंसॉफ साहब का कौन सा पॉइंट यहां पर अट्रैक्ट होता है, इसको बोलते हैं मार्केट पेनिट्रेशन। मार्केट पेनिट्रेशन मतलब मार्केट पहले से बनी है लेकिन उसको और पेनिट्रेट करेंगे और अंदर तक हम घुसेंगे। ना तो हम नया कोई प्रोडक्ट बना रहे हैं, ना हम नया कोई मार्केट बना रहे हैं, ना नया प्रोडक्ट है ना नई मार्केट है, एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट एग्जिस्टिंग मार्केट के बलबूते हम अपना प्रोडक्ट का सेल बढ़ाना चाहते हैं। So it says leading producer of toothpaste advising the customer to brush twice a day. It refers to the growth strategy where the business focuses on selling existing product into existing market. Product भी existing, market भी existing, इसको बोलते हैं मार्केट पेनिट्रेशन। दूसरा केस कहता जी a business giant in hotel industry decides to enter into dairy business. कहता जी business giant in hotel industry, let's say मान लेते हैं जी ताज, ठीक है जी, कहता decides to enter into dairy business. हाँ सोचो ताज का मिल्क आ रहा है, ताज का पनीर आ रहा है, यो क्या बात हुई भाई। क्या आपका जो प्रोडक्ट है वो सेम है? क्या सेम चीज ऑफर कर रहे हो? आंसर है नहीं। क्या मार्केट सेम होगी उसकी? जी नहीं। इसको कहते हैं डाइवर्सिफिकेशन, जहां पर प्रोडक्ट भी नया और मार्केट भी नहीं हो। ये देखिए जी, a business giant in hotel industry decides to enter into dairy business. It refers to the growth strategy where a business markets new product in the new market. आपका जो होटल वाली इंडस्ट्री है वहां का कस्टमर अलग है, आपकी प्रोडक्ट ऑफरिंग अलग है। जैसे आप डेयरी बिजनेस में जाओगे प्रोडक्ट तो अलग हो ही गया, लेकिन जो कस्टमर का सेट है वो भी अलग हो गया। अब होटल इंडस्ट्री में, और ताज होटल फाइव स्टार है भाई, घूमने जाते हैं तो ऑब्वियसली पैसा है लोगों के पास, वही उस होटल में जा सकते हैं। एक नॉर्मल मिडिल क्लास बेचारा शायद कोई स्पेशल ओकेजन मनाने के लिए चला जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं कि हंसते खेलते मन किया तो चले गए, इस तरह से नहीं है। लेकिन जब आप डेयरी बिजनेस में आ जाओगे तो आपका जो कस्टमर सेट है वो तो ऑब्वियसली एक्सपेंड हो गया, जो जनरल कॉमन पीपल है वो भी आपके कस्टमर बन गए, ठीक है ना। तो नया बिजनेस होगा, new product and the market will be new. तीसरा case, one of the India's premier utility vehicle manufacturing company ventures to foray into the foreign market. कहता है इंडियन कंपनी है, प्रीमियर यूटिलिटी व्हीकल बनाते हैं और हम अब फॉरेन मार्केट में जाना चाहते हैं। क्या क्वेश्चन ने बोला तुम नया प्रोडक्ट बना रहे हो? नहीं, प्रोडक्ट तो वही है, सिर्फ फॉरेन में जाकर बेचेंगे। हम कहेंगे अब हम दूसरी मार्केट को भी टैप करना चाहते हैं, तो आप फॉरेन मार्केट में जा रहे हैं, आप मार्केट नया बना रहे हैं, प्रोडक्ट सेम है आपका, इसको बोलते हैं market development. You are going to the new market, market development. So it says it refers to the growth strategy where the business seeks to sell the existing product into the new market. So उसको बोलते हैं मार्केट डेवलपमेंट। अंतिम केस आता हुआ पुत्र, a renowned auto manufacturing company launches ungeared scooters in the market. अभी क्या बनाते थे? ऑटो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी, मतलब गियर वाले ऑटो, गियर वाले अपनी आप जो है व्हीकल्स बनाते थे। Launches ungeared scooters in the market, ungeared scooters in the market. जैसे कि बहुत साल पहले रेवोल्यूशन ला दी थी जी किसने? होंडा कंपनी ने। होंडा की बाइक्स वगैरह आती थी, होंडा शाइन, होंडा सीबीजी, जो सबसे फेमस बाइक हुई थी किसी टाइम पे जब मैं स्कूल में होता था जी, इलेवेंथ क्लास में होते थे, एक स्कूल में लड़, एक लड़का लेके आता था स्कूल में, पूरा स्कूल ना छुट्टी के बाद ऐसे देखता था, भाई तेरे पास सीबीजी है, ठीक है ना। तो लेकिन होंडा ने उस टाइम पे निकाला जी Honda Activa, which was an overnight success and मेरे ख्याल से one of the best product रहा है होंडा कंपनी का। तो कहता हूं ना वो अनगियर्ड था तो गर्ल्स के लिए बड़ा सूटेबल था। तो वैसे ही केस हमें यहां पर बता रहे हैं, ऑटो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी ने अनगियर्ड स्कूटर उतार दिया मार्केट में। अब ये बताओ क्या उसने कहीं बताया कि आपने कोई डिफरेंट मार्केट चुनी? नहीं, मार्केट तो वही है, मतलब इंडिया के इंडिया में हो, लेकिन जो प्रोडक्ट है वो मेरा नया है। इसको कहते हैं प्रोडक्ट डेवलपमेंट, इसको कहते हैं प्रोडक्ट डेवलपमेंट, जहां पर आप एग्जिस्टिंग मार्केट के अंदर नया प्रोडक्ट बेचते हो। So this is product development. It refers to the growth strategy in which the business aims to introduce new product into the existing market. तो इस तरीके से एग्जाम में हमें प्रश्न आ सकते हैं and we should be able to answer this. चलिए जी आगे बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर दो हमारे पास कहता जी, an industry comprises of only two firms, Surya and Chandrama, Surya Limited and Chandra Limited. From the following information relating to Surya Limited prepare the BCG matrix. कहते हैं इनके लिए जरा बनाना जरा बीसीजी मैट्रिक्स। हाँ जी, बीसीजी मैट्रिक्स कौन सा होता है? Star, dog, question mark, cash cow, cow, cow. हाँ जी, तो कहता जी इनके क्या है, ये प्रोडक्ट्स हैं जी, ए बी सी डी, चार प्रोडक्ट है हमारे, चारों प्रोडक्ट का रेवेन्यू छह करोड़, चार करोड़, दो करोड़, पचास लाख, टोटल बारह पॉइंट पांच करोड़। रेवेन्यू को परसेंटेज में निकाल दिया, ये तो बच्चों का काम है भाई, छह करोड़ बटे साढ़े बारह करोड़ गुना सौ, चार करोड़ बटे साढ़े बारह करोड़ गुना सौ, तो परसेंटेज में बता दिया।
प्रॉफिट्स बता दिए सभी के, ठीक है, प्रॉफिट का परसेंटेज बता दिया, फिर से सेम काम, individual upon total into hundred, individual upon total into hundred, individual upon total into hundred. उसके बाद बता रहे पुत्र परसेंटेज मार्केट शेयर, हमारा मार्केट शेयर कितना प्रतिशत है, ए वाले का 80, बी का 40, सी का 60 और डी का 5%। और बता रहे जी इंडस्ट्री का ग्रोथ रेट, जिस इंडस्ट्री में हम हैं उसमें, मतलब जो हमारा प्रोडक्ट ए है जिस इंडस्ट्री में, उस इंडस्ट्री का ग्रोथ रेट है 15, बी वाले का है 10, सी प्रोडक्ट हमारा जिस इंडस्ट्री में उसका है माइनस ट्वेंटी और जो डी है उसका है माइनस टेन। तो क्वेश्चन कह रहा है भाई हमें अब बनाकर दिखाओ बीसीजी मैट्रिक्स कैसा दिखेगा। अब बीसीजी मैट्रिक्स जो होता है वो कुछ इस प्रकार से आपका दिखता है, जहां पर हम एक तरफ डालते हैं जी मार्केट ग्रोथ और दूसरी तरफ डालते हैं मार्केट शेयर, जहां पर इस प्रकार से चीजों को शो किया जाता है, market share high, market share low, market growth high और मार्केट ग्रोथ लो। तो हमें यह करना है, इन दोनों के कॉम्बिनेशन बनाते हुए चलने हैं। अगर हम सबसे पहले यहां पर देखते हैं, सबसे पहले हम देखते हैं जी ग्रोथ रेट को। सबसे पहले ग्रोथ रेट देखते हैं, जो लास्ट कॉलम है आपका industry growth rate, market growth rate जिसको आप कह सकते हैं। अगर आप देखते हैं चार ग्रोथ रेट दिए हैं, 15 है, 10 है, माइनस बीस और माइनस दस है। सबसे ज्यादा ग्रोथ रेट कौन सा है आपका, 15 है। रुको डिफरेंट कलर से मार्क करता हूं। सबसे ज्यादा है आपका 15 और मार्केट शेयर इसी प्रोडक्ट का सबसे ज्यादा है। तो ये दोनों हाई हाई में मिल गए, किस प्रोडक्ट का, ए का। तो प्रोडक्ट ए मेरा यहां पर आएगा जहां पर हाई और हाई दोनों आपस में मैच करते हैं, क्योंकि इसी का मार्केट शेयर सबसे ज्यादा है और इसी का ग्रोथ रेट भी सबसे ज्यादा है मेरा। ये वाली बात समझ में आ जानी चाहिए अपने को। उसके बाद जाते हैं हम लो लो वाला पहले चूज करते हैं आराम से, जहां पर दोनों चीजें लो हैं। तो आप देखते हैं आपका जो प्रोडक्ट डी है इसका मार्केट शेयर सबसे कम है और इंडस्ट्री ग्रोथ रेट भी काफी कम है, 10%। तो प्रोडक्ट डी जो है मेरा, प्रोडक्ट डी जो है मेरा उसका 5% मार्केट शेयर है और 10% माइनस में ग्रोथ रेट है। तो जहां पर दोनों चीजें बिल्कुल लो हैं वो मेरा कौन सा हो गया जी, प्रोडक्ट डी, और इसको हम कहते हैं डॉग। ये साथ में हम मार्क करते रहते हैं जी, ये था स्टार, इसको कहते हैं डॉग। ठीक है, अब बची बाकी दो क्वाड्रेंट की बात, उसकी बात करते हैं। अब हमें ढूंढना है ऐसा प्रोडक्ट जिसका मार्केट ग्रोथ हाई है लेकिन मार्केट शेयर लो है। मार्केट ग्रोथ हाई है, मार्केट ग्रोथ हाई वाले दो ही प्रोडक्ट हैं। दूसरा प्रोडक्ट कौन सा है, बी। तो ऑब्वियसली ये मेरा बी वाला प्रोडक्ट यहां पर आपका आएगा, जहां पर क्या है, मार्केट ग्रोथ हाई है, मार्केट ग्रोथ हाई है इसमें भी, मार्केट ग्रोथ हाई है यहां भी। ऑब्वियसली ये वाला मैं नहीं ले सकता क्योंकि इसका तो मार्केट ग्रोथ कम है। तो आपका बी आएगा यहां, जहां पर हमारा मार्केट शेयर है 40% और ग्रोथ रेट है 10%, और इसको हम कहते हैं जी क्वेश्चन मार्क। उसके बाद जो अंतिम प्रोडक्ट रह गया आपका product C, that will fall over here, जिसमें माइनस ट्वेंटी परसेंट का हमारा ग्रोथ रेट है, मतलब ग्रोथ रेट हमारा लो है और मार्केट शेयर इस वाले में हमारा हाई था। ये देखिए जी, मार्केट शेयर हमारा हाई था लेकिन ग्रोथ रेट हमारा लो था। तो इस तरीके से आपका ये बीसीजी मैट्रिक्स इस ऑर्गेनाइजेशन का बनेगा। एग्जाम में भी अगर इस तरह से आए तो जिस वे में मैंने आपको समझाया उसी वे में आपने सोचते हुए करना है। और यहां पर बता रहे जी Under the BCG approach company classifies the different businesses on a two dimensional growth share matrix. कहता है जो वर्टिकल एक्सिस होता है वो मार्केट ग्रोथ रेट बताता है and provides a measure of the market attractiveness, कि ओवरऑल मार्केट कितनी अट्रैक्टिव है। अगर आज के डेट में मुझे कोई नया बिजनेस स्टार्ट करना हो, मैं देखूंगा ना उस पर्टिकुलर इंडस्ट्री का ग्रोथ प्रोस्पेक्ट क्या है। And horizontal axis represents the relative market share, जो हमने यहां पर बात की, serves as a measure of the company's strength in the market. अगर हम पहले से बिजनेस में तो हम ये देखेंगे कि भाई इस इंडस्ट्री में मेरा मार्केट शेयर कितना है, मतलब आउट ऑफ टोटल कॉम्पिटिटर मैं कितना प्रतिशत सामान जो है बेच पाता हूं, ठीक है ना। और यहां पर उसको एक्सप्लेन किया जो मैंने अभी आपको सिखाया। तो ये सेल्फ रीड है, नोट्स आपको Telegram चैनल से मिल जाएंगे, वहां पर आप पढ़ सकते हैं। ओके, उसके बाद कुछ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन हमारे सामने आते हैं जी। कहता है जी strategic planning approach in this model has been inspired from the traffic control light. कहता भाई ये चार ऑप्शन इनमें से बताना, strategic planning approach traffic control light से इंस्पायर है, कौन सी ऑप्शन है? कहता जी एडीएल, बीसीजी, पहला आर्थर डी लिटिल हो गया, Boston Consulting Group, General Electric या फिर एनसॉफ्ट प्रोडक्ट ग्रोथ मैट्रिक्स। हाँ जी, क्या उत्तर है इस प्रश्न का? Correct answer is option number C, GE, General Electric model भी कहते हैं। और इसी में ट्रैफिक कंट्रोल की जो तीन लाइट्स होती हैं आपकी, red yellow green, red yellow green, उससे इंस्पायर्ड है ये वाला मॉडल जी। उसके बाद एक प्रश्न और हमारे पास, क्वेश्चन के अंदर जी dash is also sometimes called the problem children और वाइल्ड कैट। कहता है इसमें से कौन सी ऐसी चीज है जिसको प्रॉब्लम चिल्ड्रन वाइल्ड कैट बोलते हैं। अब ये जो टर्म्स हैं ये बीसीजी मैट्रिक्स में यूज होती हैं टर्म। अब बीसीजी मैट्रिक्स थोड़ी देर पहले हमने पढ़ा, उसमें star, cash cow, question mark और डॉग ये चीज होती है। कहता लेकिन इन चारों में से ना एक चीज ऐसी है जिसको आप प्रॉब्लम चिल्ड्रन या वाइल्ड कैट भी बोलते हो, बताना जी कौन सी है। तब उत्तर एदा करेक्ट उत्तर है सी, क्वेश्चन मार्क को आप प्रॉब्लम चिल्ड्रन या वाइल्ड कैट भी कहते हैं। ठीक है जी, तो ये हमारा आज का सेशन रहा जिसमें हमने स्ट्रेटेजिक चॉइसेस चैप्टर की कुछ और बातें अपनी करी। नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे, अंतिम चैप्टर की शुरुआत करेंगे। तब तक के लिए बाय बाय।